जय हिंद, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से OJAANK TIMES पर। तो रोज की तरह ही आज भी कुछ एक विशेष कीवर्ड्स के साथ, समाचारों में रहने वाली कुछ एक महत्वपूर्ण शब्दावली के साथ और एक कुछ सुर्खियों के साथ मैं आपके सामने प्रस्तुत हुआ हूं और जानने का प्रयास करेंगे कि ये शब्दावली है क्या, इसके मायने क्या है। जैसे अभी रिसेंटली five eyes alliance का जिक्र समाचारों में लगातार चल रहा है, जिसके आधार पर कनाडा ने भारत पर कुछ आरोप लगाए। ये अलायंस है क्या, ये क्या गठबंधन है, इस पर शॉर्ट टर्म में एक छोटे से समय के साथ व्यतीत करते हुए इसको तेजी के साथ जानेंगे कि अभी जो आरोप लगाए, हम लोग ये लगातार देख रहे हैं कि कनाडा भारत पर एक आरोप ये लगा रहा है कि khalistan समर्थक जो सिख नेता हरदीप सिंह निज्जर था, हरदीप सिंह निज्जर था, उसकी हत्या कनाडा में हुई, ठीक है। तो इस मामले में भारत का हाथ होने का आरोप लगाया गया। कनाडाई पीएम justin trudeau ने बयान के बाद ये दोनों ही देशों के बीच में जो रिश्ते हैं वो खटाई में पड़ गए हैं। इसी बीच अमेरिका के एक राजनयिक ने एक बयान जारी किया और जो बयान काफी चर्चा में रहा, और उसमें उन्होंने ये कहा कि ट्रूडो ने यह आरोप five eyes alliance के साझेदारों के बीच साझा खुफिया जानकारी के आधार पर लगाया था, साझा जो खुफिया जानकारी है उसके आधार पर लगाया गया। तो बात यहां पर यह आती है कि यह है क्या, ये है क्या, यानी कि five eyes alliance ये है क्या, इस पर बात करते हैं। तो ये जो अलायंस है इसका मतलब है, फाइव आइज का मतलब है पांच खुफिया तंत्र, यानी पांच खुफिया एजेंसियों के बीच एक सहयोग का ये गठबंधन है, एक अलायंस है। यानी कि पांच देशों की जो खुफिया विभाग हैं वो आपस में एक साथ तालमेल करके एक साथ रहकर काम करते हैं। तो इसमें पांच देश कौन-कौन से हैं? तो कनाडा के साथ इसमें अमेरिका, ऑस्ट्रेलिया, ब्रिटेन और न्यूजीलैंड, ये पांच देशों की खुफिया एजेंसी एक दूसरे के साथ अपने जो भी सूचनाएं होती हैं उसको साझा करती हैं। और इन सभी देशों ने अपने अपने स्वतंत्र खुफिया तंत्र हैं, लेकिन स्वतंत्र होने के बाद भी ये सभी आपस में एक मजबूत सहयोग और तालमेल रखते हैं और एक दूसरे से जो भी जरूरी सूचनाएं होती हैं वो आपस में आदान प्रदान करते रहते हैं। तो इन पांचों देशों की जो खुफिया एजेंसियां हैं वो एक दूसरे के कानून, शासन के सामान्य सिद्धांत और साझा मुद्दों पर नजर रखते हैं और आवश्यक जानकारी तुरंत एक दूसरे तक पहुंचाने का काम करते हैं। और इसी कोऑर्डिनेशन की वजह से, इसी समन्वय की वजह से इनको फ़ाइव आइज़ कहा जाता है। तो अगर हम बात करें इसकी कि ये five eyes alliance की जरूरत कब पड़ी, क्यों इसका जन्म हुआ, कब इसका जन्म हुआ, तो विश्व युद्ध के समय यह अनुभव किया गया कि जब ब्रिटेन और अमेरिका ने जर्मन जापानी कोड को तोड़ने के बाद गुप्त जानकारी साझा करने का निर्णय लिया, ठीक है, के समय यह अनुभव हुई कि जब ब्रिटेन और अमेरिका ने जर्मन और जापानी कोड को तोड़ा तो उसके बाद गुप्त जानकारी को साझा करने का इन्होंने निर्णय लिया। अमेरिका और ब्रिटेन की इस साझा कोशिश में कनाडा उन्नीस सौ उनचास में शामिल होता है।
और उसके बाद न्यूजीलैंड और ऑस्ट्रेलिया भी इसमें 1956 में शामिल हो जाते हैं। फ़ाइव आइज़ अलायंस के सभी सदस्य अपने और अलायंस देश की जो खुफिया जानकारी है उसको आपस में साझा करते हैं और साथ में सुरक्षा चैलेंजेस के प्रति भी एक दूसरे को सचेत करते रहते हैं। अगर किसी दूसरे देश पर कोई संकट आने वाला है तो उस संकट पर ये ध्यान केंद्रित करते हैं और उसके साथ साथ एक दूसरे देशों को सचेत कर देते हैं कि भाई आपके ऊपर ये संकट आने वाला है, ताकि वहां की गवर्नमेंट और वहां की सुरक्षा अन्य एजेंसियां उस पर काम कर सके। खासकर चीन के उदय और उसके मजबूत होने के बाद फ़ाइव आइज़ अलायंस और ज्यादा सक्रिय अभी वर्तमान में हो चुका है। तो क्या फ़ाइव आइज़ अलायंस देशों की संख्या भी बढ़ सकती है? क्या इसमें और लोग शामिल हो सकते हैं? तो साल 2021 में अमेरिकी संसद के प्रतिनिधि सभा में एक प्रस्ताव पेश किया गया और इसमें जोर दिया गया था कि फ़ाइव आइज़ अलायंस जो है उसमें सहयोगियों की संख्या बढ़नी चाहिए और ज्यादा इसमें सहयोगी शामिल होने चाहिए। तो अमेरिका इस फ़ाइव आइज़ अलायंस में केवल दक्षिण कोरिया ही नहीं बल्कि उसके साथ साथ भारत, जर्मनी और जापान को भी इसमें जोड़ना या शामिल करना चाहता है। अमेरिका का मानना है कि चीन और रूस जैसी बड़ी शक्तियों के साथ प्रतिस्पर्धा करने के लिए इन देशों का मिलकर काम करना बहुत ज्यादा जरूरी है। तो कुल मिला के हमें एक बात यहां पर समझ में आ जानी चाहिए कि फ़ाइव आइज़ अलायंस है क्या। जो ये फ़ाइव आइज़ अलायंस है इसको लेकर हमारी समझ अपने आप विकसित इस प्रकार हो जानी चाहिए कि कैसे कि कैसे फ़ाइव आइज़ अलायंस पांच देशों के खुफिया तंत्र का एक सहयोग है, एक आपसी तालमेल है, एक संगठन है जो क्या कर रहा है, जो खुफिया जानकारी को आपस में साझा कर रहा है। और इसी साझा जानकारी के बदौलत ट्रूडो ने ये आरोप भारत पर लगाया है कि हरदीप सिंह निज्जर की जो हत्या है उसमें भारत का हाथ है। तो ये कहाँ तक सच्चाई है या क्या मुद्दे हैं उस पर आगे चर्चा होती रहेगी और आगे भी इसको लेकर समाचार आएंगे। लेकिन फिलहाल समाचारों में चलने वाला ये कंसेप्ट फ़ाइव आइज़ अलायंस ये हमारे अब बहुत अच्छे से समझ में आ चुका है कि इसमें कौन-कौन देश हैं, इसकी शुरुआत कब हुई थी और इसमें आगे भविष्य में किन देशों के शामिल होने की संभावना बनी हुई है। भारत भी इसमें शामिल हो सकता है, लेकिन आगे की कहानी फिर बाद में, लेकिन यहां तक का जो एक बेसिक कंसेप्ट है हमारा उसको लेकर क्लियर हो चुका है और इससे कई बार प्रश्न भी यूपीएससी पूछ चुका है फ़ाइव आइज़ अलायंस से। चलिए मिलते हैं अगले सेशन में, अगले सेगमेंट में एक और अच्छी न्यूज के साथ और एक कीवर्ड्स के साथ, ताकि आप उस पर अपनी समझ को विकसित कर सकें। जय हिंद।